कि वेल्कम टू फिजिक्स मैथ आज हम लोगों डिसकस करेंगा है चल्टेन टॉप वेक्टर एडिशन एंड सब्ट्रेक्शन यह काफी इंपोर्टेंट है क्लास 11 नीट एंजेए के लिए और इसका यूज आगे का आप क्लास 12 फिजिक्स में भी है और बहुत सारा और जो भी वेक्टर कॉंट्रेटी है उसका जब सुपर पोस्ट यह रिजल्टेंट आता है तो वहां पर इसका यूज आता है तो अभी से इसको क्लियर करते हैं चलिए स्टार्ट करते हम लोग एक डागराम बनाएंगे और एडिशन सब्ट्रेक्शन को हम लोग एक सिंगल डागराम में कॉंपर करेंगे और अगर आप इसको सिंगल डागराम से कॉंपर करना समझ गए तो फिर कभी भूलेंगे नहीं तो सपोज हम लोग का यह वेक्टर है और इधर एक वेक्टर है हम लोग इसा कुछ नाम दे दे रहे हैं सब्बकर दी है और ये वेक्टर क्यूँ है और हम लोग इधर बं सकते हैं walya अब समझी अच्छे से इस लोग लिखते हैं रेड़्यका फॉर्मूला अगर आर एक्वाटिज्गू टूपी प्लस क्यू इसका क्या मतलब होता है वो समझते हैं पहले इसका यह मतलब है आर इस दे रिजल्टेंट और दिखेगा मतलब होता है रिजल्टेंट यह याद रखना है बहुत इंपॉर्टेंट यह टर्म है रिजल्टेंट प्लस साइन का मतलब होता है और दो वेक्टर का रिजल्टेंट जब भी हम लोग फाइंड करेंगे तो रिजल्टेंट इन विट्विन दे वेक्टर होगा तो जो आर आ जागा रिजल्टेंट जो ही पी और क्यू का है वो आर यहां पर रहेगा दिस इस आर तो इसको बोलोग आर बोलेंगे आर वेक्टर यह एक्स्प्रेशन में आर इकल टो पी प्लस क्यू है तो आर है रिजल्टेंट और पी और क्यू और रिजल्टेंट आल्विज क्या होगा देखे दुनों वेक्टर के इन वीट्विन होगा सबोज यह एंगल है अलफा और यह एंगल है बीटा और टोटल एंगल है थीटा तो आपको याद क्या रखना है हम बता रहे हैं भी तो रिजल्टेंट का मैगनिटूड बहुत यूज होता है तो आर मैगनिटूड इसको हम लोग सिंपली आर बोलेंगे और देट इस इकल टो हो मच पी प्लस क्यू मैगनिटूड यह हो जाएगा पी प्लस क्यू मैगनिटूड तो यहांस हम लोग ऐसे लिख सकते हैं और इकल टू प्लस क्यू मैगनिटूड को लिखना पड़ेगा यहां पर पी स्क्वाइर प्लस क्यू स्क्वाइर प्लस टू पी क्यू कॉस थीटा तो यहां पर हम लोग यह फॉर्मला देखे रिजल्टेंट का मैगनिटूड का अभी इसका एंगल यह अलफा और बीटा भी आता है क्वेस्टन में तो यहां पर कुछ नाम ओ दे दे रहां पॉइंट का देखिए यहां पर अगर अलफा हम लोगों करना पड़ेगा उसके लि उपर में अलफा एंगल पी के साथ है तो लोग पी को नहीं लेंगे उपर में क्यूं को रखेंगे क्यूं साइन थीटा थीटा है एंगल बिट्विंदे वेक्टर जो वेक्टर के साथ एंगल बना रहा है रिजल्टेंट उसको नहीं लेना है अधर को लेना है यहां पर पी यूज करते हैं यह बीटा अब हम लोग लिखेंगे यहां से टैन बीटा यह आ जाएगा देखिए बीटा एंगल है रिजल्टेंट का क्यू के साथ तो लोग उपर में यहां पर पी लेंगे रिवर्स हो जाता है पी और क्यू को बस इस फॉर्मॉला में पी और क्यू को आप कर दीजिए अलफा वाले फॉर्मॉला में पी एंगल बीटा मिच जाएगा तो क्यू के जगह पर पी डालेंगे साइन थीटा वही रहेगा और यहां पर नीचे हो जाएगा क्यू प्लस की कॉस थीटा यह टेन बीटा हो गया तो यह तीन फॉर्मॉला याद रखना है रिज बिल्ग और फिर से सब्सक्राइब यहां फिर सब्रॉन रहा है और चैनल में थेरा है । भर स्क्लाइब लत अगर अप लोग ऐसका पूलोग्रिक क्योशन होता है तो कैसे करना हुआ हम समझा रहे हैं करेंगे तो वीडियो लेंदी हो जाएगा आप लोगों कोमेंट करना है उसका प्रूप वाला वीडियो बनाएंगे यह था अब सब्ट्रेक्शन क्या होता है उसको समझेंगे अब लिखते हैं यहां पर सब्ट्रेक्शन अभी सब्ट्रेक्शन और सब्ट्रेक्शन को सब्ट्रेक्शन अब लोग इसको री आर्रेंज कर लेते हैं तो यह क्या हो जाएगा प्लस ब्लस मैनस क्यू वेक्टर यह बहुत इंपोरेंट यहां पर प्लस के बाद जो मैनस डालें ना यह बहुत इंपोरेंट है तो अब देखिए हापर पी और क्यू का क्या है आरवन इस इस हार वन यह लोग हो जाएगा अब टोटल एंगल थीटा था यहां पर तो यह एंगल जो होगा यहां से यहां तक वह कितना हो जाएगा बताये लिनियर प्रियर वनटी मैनस थीटा विए तो यह थीटा था थे यह 180-3 वह जाएगा वह नेटी मैनस थीटा इस एंगल को मुझ आलफा वन बोल देते हैं और इस एंगल को भी बीटा वन बोल देते हैं कि हम लोग इसका भी देखे फॉर्मूला क्या लिखेंगे तो आरवन को क्या बोले हम लोग पीटी एंड मैनस फॉर्मूला के बीच में देखी और माइनस क्यू बेक्टर के बीच में कितना एंगल था 180 मैनस थीटा तो इसी फॉर्मूला में आप थीटा को 180 मैनस थीटा रेप्लेस करेंगे तो आरवन मिल जाएगा तो हम लोग लिखें यहां से आरवन दैट इस इकॉल टू कि पी माइनस क्यू कि मैंगिट्वूड को इसे प्लस करके लिखे थे और यहां पर हम लोग क्या करेंगे पी और मैनस क्यू बीच का इंगर लेंगे यहां पर हो जाएगा फी है कि स्क्वर कि प्लस य। स्क्वर प्लस टू त्यू पी क्यू सब्ट्रेक्टा एन वेक्टर मैन सब्ट्रेक्ट fluorेंट सब्सक्राइब इस वेक्टर माइनस क्यू वेक्टर कि इसी को बोलते हैं सब्ट्रेक्शन दिखिए अब सब्ट्रेक्शन हो रहा है ना पी एंड क्यू का तो अब हम लोग इसकोई से लिखेंगे कॉस्ट वनेटी मेनस थीटा का फॉर्मूला डाल देंगे यह स्क्वाइर प्लस क्यू स्क्वाइ सो यह है एंगल बीडिविन आव पी एंड माइनस क्यू रिजल्टेंट का फॉर्मूला आपको याद अखना है इस पी और माइनस क्यों यहां पर यह एंगल अलफा वन लोग लिखेंगे यहां पर टैन अलफा बिल्कुल सिमिलर है सेम फॉर्मॉला रहे हैं अब तो आपको यूज क्या करना है साइन वन एटी मेनस थीटा यहां पर वो साइन वन एटी मेनस थीटा होता है साइन थीटा यह आप लोग को पता नहीं है तो इस प्लेइश्ट में जागे देख सकते हैं वीडियो अप्लोड कर चुके हैं यहां पर साइन थीटा के जगह पर डाल देंगे जहां भी यह थीटा यहां पर भी वनेटी मेनस थीटा उपर में वह जाएगा क्या क्यू साइन थीटा बिकाज 20 मेनस थीटा वही होता है साइन थीटा नीचे में T प्लस Q कॉस-सफिता है यह बेंटी मेनस सेटा है माइनस क्स्थीटा यहां पर रुजाएगा मेनस क्स्थीटा या align फावन क्या है एंगल ऑफ रिजल्टेंट विट वेक्टर पी देन यहां पर टैन वीटा वन यह क्या जाएगा यहां पर इसी फॉर्मला में थीटा को गोने टी मिनस थीटा यहां पर भी डाल देंगे यहां पर भी डाल देंगे तो पी साइन थीटा और नीचा आजाएगा क्यू माइनस पी कॉस थीटा तो यह वाला भी दो फॉर्मला हम लोग को यहां से मिला तो अभी जितना भी क्वेश्चन आपको आएगा वेक्टर का एडिशन सब्ट्रेक्शन से या फिर हम लोग बोल सकते हैं रिजल्टेंट से इसी चार फॉर्मुला फर सार हो जाएगा चार फॉर्मूला एक फॉर्मौला में ब्राक यह वो यहां रह तो हुगा ब Gew wtedy का फॉर्मूला फॉर्मूलाaking वानाट सिर्फ और एंगल के लिए यहां पर एक वर फॉर्मूला आभर मिला tussen इस केस में जब सब्सक्ट्राइब होगा तो एंगल का फॉर्मोला यहां पर आगे हम लोग को सब्सक्रेक्चteen में रूह भी यह रखना है पूलorry तथा एंडिशन और सब्सक्राइब हो और अब लोग को समझमें करके में रॉइन कि झाल झाल